हेलो दूस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक सावंड काड के बारे में, जो यूट्यूबर या फेश्बूक लाइव करने वाले हैं, या पिडिविंग गाना गाने वाले हैं, B8 एक sound card आता है उसके साथ में condenser microphone आता है और इसका sound quality बहुत ही अच्छा है बहुत ही वड़िया है अगर आप एक YouTuber है या फिर गाना होना record करते हैं singing करते हैं तो आपको ये जरूर लेना चाहिए तो चलिए देर ना करते हों वीडियो को हम सुरू करते हैं देखते हैं कि इसका sound कैसा है और एक बात अगर इस channel पर आप नए है तो जरूर चैनल को सब्स्राइब कर लेना और साथ मेरा bell icon को भी प्रेस कर देना ये देख सकते हैं ये microphone बहुत ही बड़ा एक packet आता है उसमें बहुत ही अच्छा सा बड़ी ऐसा microphone भी है sound card भी है और इसका sound का तो मैं बात ही ना करूँ क्योंकि इसका sound इतना अच्छा है इतना अच्छा है अगर आप एक blogger है या फिर यूट्यूवर है या फिर फेस्बूक लाइबर है आप लाइब स्ट्रीमिंग करते हैं तो आपको यह microphone लेही लेना चाहिए और इसका प्राइज भी इतना ज्यादा नहीं है दो से डाई हजर के अंदर आ जाता है कि तो चलिए फटाफट इसको हम खोल लेते हैं इसको पहले मैंने खोल दिया है फिर भी आपके सामने एक पर फिर कूल देते हैं सबसे पहले आपको यह मिल जाएगा एक गाइड जो जिस मतलब जो मिक्चर का वीट मिक्चर का जो जितना भी फांक्शन है वो सब दिखा हुआ है और उसके बाद मिल जाता है है आपको ایک फिल्टर जो आप स्टेंड के साथ इसको मांट करके गाना उना गा सकते हैं तो गाना नहीं गाएंगे हम तो आपको शरीफ खाली दिखायेंगे गाना नहीं गाएंगे या फिर आप लाव स्टीमिंग बगरा जो भी है आप कर सकते हैं बहुत अच्छा के लिए प्रबोर्च आएगा ये फिल्टर मिल जाएगा और एक चोटा सा फिल्टर मिल जाता है उसके बाद ये कुछ भी तो यह कुछ कागज बगरा मैनुव बगरा है आप देख सकते हैं पड़ वी से और यह मेनुवी आप अचीस तरह से पड़ लेंगे तो इसको को यूज करना बिल्कुल आसान है कोई दिक्कत नहीं है साथ में मिल जाता है आपको कनेक्टिवीटी करने के लिए जो कनेक्टर केबल है जिसे आप मोबाइल के साथ कनेक्ट करेंगे या फिर पीसी के साथ कनेक्ट करेंगे कनेक्ट करने के लिए तीन केबल मिल जाता है आपक जो आप microphone माउंट करने के लिए एक folder की तरह चलिए इसको भी रख देते हैं और साथ में मिलता है आपको यह stand जो आप माउंट कर सकते हैं ऐसे माउंट करके मतलब आपके जैसा आपका system उसके साथ आप उसी साब साब मांट कर सकते हैं इसको मांट करें इसको लगा करें लेकिन यह मैक्रोफन बहुत ही अच्छा दिखने में विद अच्छा बारी है और शायब मतलब इस प्रोफेशनल दिखने में भी प्रोफेशनल लग रहा है और इसके साथ आप यह जो फिल्टर आया है फिल्टर को भी लगा सकते हैं उसके बाद यह फिल्टर को छोड़के दूसरा फिल्टर जो दिखाया हो भी एट कर सकते हैं हम सब फिट करके आपको दिखाएंगे और उसके साथ में आ जाता है यह वह यह तो बहुत ही वड़िया वजन वाला है बहुत अच्छा है लाइब साउंड काट लाइब दी साउंड काट भी आप देख सकते हैं लिखा हुआ है और पीछे के और देखते हैं तो इसमें बिल जाता है आपको लाइब वान लाइब टू और इसमें बिल जाता है चार्जिंग पोर्ट इसमें बिल जाता है यारफोन स्पीकर हेड़फोन मतलब हैंड सेट के जो है और इसमें आता है कॉंडेसर माइक्रोफोन और इसमें आता है यह बड़ा वाला जो पीन है इसमें आता है डाइनमिक माइक्रोफोन जो हमारा बड़ा वाला मैक्रोफोन होता है माइक भी उसको भी आप लगा सकते हैं इसको इसके साथ टाच करके उस को दिखा देंगे कि कैसे आपड़ कर ना यह इस तरह से यह लग जाएगा रखने आप का जो यह यह स्टेंड है मान नेजी आप टेबल को उसाइड में हम लगा दिये हैं और यह सके साथ में यह आ जाएगा इस से इस तरह से यह मैक्रोफोन इदर आ जाएगा और इसको आप गुमाओ कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है टाइट कर देंगे तो यह लेगा नहीं के और यह से रघसर बिट हैं यह शेरको को करेंगेSe1 को लगाने के लिए टाइम नहीं है तो चैलिए इसको फटा फटा हम कर लेते हैं मािक्रोफोन के साथ अभी अम यह जो कैवल है यह केवल मैक्रोफोन का जो कैवल आ रहा रहा है बड़ा वाला केवल इसको हम यह जहां पर दिखा रहा है कॉंडेंसर मैक्रोफॉन इस पोर्ट में हम लगा देंगे बाकी यह जो केवल है कि आपके आपका मोबाइल मतलब आपका जो ओटीजी है ओटीजी के हिसाब से अगर यह आपको ओटीजी में आ रहा है आपका मोबाइल पर या पीची पर यह आ रहा है यह पीन आ रहा है तो इसको आप इसके लिए अलाग से आपको एक ओटीजी पार्चेस करना पड़ेगा तो चलिए हम इसको भी लगा देते हैं फटाफट लाइब टू में लगा देते हैं इसको लाइब वान में भी लगा सकते हैं और सबसे बड़ी बात है कि जब अभी इस माइक्रोफोन को बात करेंगे तो उस टाइम आपकी आवाज कैसे आ रहा है नहीं आ रहा है मतलब उसको आप मोनिटर करना सबसे ज्यादा जरूरी हो जा क्योंकि आप जो बात करने हैं इसके इसमें बहुत सारा साउंड है मिक्चर है उसको आप साउंड सेट करने के लिए आपको मोनिटिरिंग करना जो आपको साउंड इसको मोनिटिरिंग करने आपके लिए बहुत जरूरी हो जाता है तो इसलिए यह जो यह जो हेड़फॉन है ऐसा भी आप ले सकते हैं Amazon पे मिल जाएगा और यह जो sound card है और microphone के साथ यह पूरा set आपको Amazon पे भी मिल जाएगा flip card भी मिल जाएगा और mesho पे मिल जाएगा अगर आप mesho से खरीदना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है और यह यह भी मिल जाएगा आपको Amazon पे या flip card भी मिल जाएगा अगर आपके पास यह नहीं है आपका जो normal headphone है mobile के साथ आता है वो भी आपको काम चल जाएगा लेकिन एक होना ज़रूरी है क्योंकि आपकी आप इससे sound को मतलब किस से sound को आप मिला रहे हैं यह जो headphone या earphone जो भी होगा आपका इसको आप लगा सकते हैं यह जो headphone speaker है headphone speaker पर आप इसको लगा दीजिए headphone speaker पर लगाने के बाद यह आपके साथ जो यह जो है आपका headphone का वायर है वो तो अपने कान पर लगा दी होंगे और यह जो और है यह वार से हमारा लाइव जो कनेक्शन है वह आ रहा है तो चली हम इसको मोबैल के साथ कनेक्ट करके आपको दिखाते हैं कि यह पावर को प्रेस करने के बाद पुरूंद बाद यह जो साइड में दिखना आए एक पावर लिखा हुआ है, उसमें आप अगर आप पावर में प्रेस करेंगे, तो तुरहंद इसका साउंट रेकोड होना शुरू हो जाएगा, मतलब साउंट इसको यह ओन हो जाएगा, इसमें कितना टाइम बेकप देता है, मुझे पता नहीं, लेकिन है एक बैटरी, और इसमे पोड़ जाता है, बैक साइड में आप चार्जिंग करके भी चला सेते हैं, या फिर आप उने कोई मोबल का चर्जर या बगारा जो भी है, उससे आप डारेक्ट चार्जिंग करते भी बात कर सकते हैं, मतलब रेकोड कर सकते हैं, इसके लिए यह पीन दिया गया है, यह उनका है, तो आप सुन सकते हैं कितना बढ़ी असा साउंड आ रहा है, और इसमें आप कंट्रोल भी कर सकते हैं, यह जो है, इसको मैं गुमाओंगा तो यह साउंड कम ज्यादा हो जाएगा, बहुत ही बढ़ जाएगा, और उसके बाद इसमें आपको इको मिल जाता है, हैं कि मेरा साउंड नॉर्मल हो गया है, अभी में इसको बढ़ाऊंगा तो उप भी बढ़ जाएगा, जो साउंड एको होते हैं उससे बढ़ जाएगा, यह देख सकते हैं, उसके बाद इसमें मिल जाता है आपको ट्रावल, जो इसको आप कंट्रोल कर सकते हैं, तोड़ा जएधा हो जाएगा, अभी जब मेरा आवाज है, वह में बैस जएधा कर दिया हैं, उसके बाद ये मोनीटोरिंग का जो माइक्रोफॉन, हेटफॉन मेंने मेरा कान पे लगाया है, उसके लिए ये देखे, ये मोनीटोरिंग का एक वॉलियम होता है, कि मोनिटरिम में कितना साउंड चाहिए आपको, आपके कान पे कितना साउंड जाए, बहुत ही अच्छा है, साउंड कॉलिटी, आप सुन सकते हैं, उसके साथ भी आगर आप कोई वीडियो बगरा एटिट कर रहे हैं, या फिर कोई लाइब स्ट्रीमिंग कर रहे हैं, तो क्य करना करता है, लेकिन इसमें क्या होगा, आप अगर लाइब स्ट्रीमिंग कर रहे हैं, या फिर कोई भी एडिटिंग करने के लिए मतलब बएजवार कर रहे हैं, तो बएजवार के पीच में आपको इसमें फानी एट करनी के ज़रूरत नहीं बढ़े कि क्योंकि आप इसमे यह जो सारे बटन दिखाया हूआ है, लाल उला नही है यह जो अला वाला जितना दो लाइन बठन दिखाया हूआ हूआ है, यह सब पानी आवज निकालने के लिए है, जैसे कि इसमें मैं प्रेस करूंगा तो किसकरनी के आवज निकलेगा, सुनिए कि अब यह सुनिगाब, में दुबरा परेस कर रहा हूं ऐसे आवज निकाल सिकते हैं बात करने की बीच बीच में यह देखिए बात करने की टाइम जिसमें अगर प्राइक करूँगा तो शॉंग प्ले हो जाएगा आप सुन सकते हैं एक सॉंग प्ले हो गया है और सुन्ग दूसरा भी है, सँन्ग बाद में भी प्रेस करेंगे हैं, सँन्ग प्रेस करेंगे तो यह भी एक सुन्ग प्रेस हो जाता है और इसमें भी श्रीफ सेम किसिंग है इसमें भी है, मुझे भी पता नहीं है, क्या गयाता है, लेकिन नीचे लिखा हुआ है, इसमें एक अनफारिण का जो साउंड हुआ जाता है, सुनिएगा आप, और इसमें ये आवाज आ रहा है और इसमें समी जो पाइटी बगर हमें आप गात करते कहते हैं हाथ ताले होते हैं उसके आवाज आ रहा है उसके साथ मैं ये देखिए आपको कवे के आवाज निकलता है और ये भी एक है हासी के आवाज, जो फानी आवाज, मतलब फानी साउंड है, उसको आप एट कर सकते हैं, उसके बाद ये भी, मिलते हैं, नेक्स्ट और एक वीडियो में? मिलते हैं, नेक्स्ट और एक वीडियो में और इसके बारे में अगर कुछ जानकारी चाहिए तो पूछ सकते हैं कॉमेंट पे और अगर आप एक यूट्यूवर है तो मेरा यह रिक्योमेंड रहेगा कि आपको यह साउंड कट ले ही लेना चाहिए क्योंकि इतना ज浏दा मेंगा नहीं है मोटा मूटी 2000 के आसपर 2,025 के अंदर आजाता है और आपको लेने के लिए मिलजाएगा यह थमाज़ून पर भी वी मिलजाएगा और फिलिपकर्ट में भी मिलजाएगा मेशो पर भी मिलजाएगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में टेंक यू